पलकों की हद को तोड़ के दामन पे आ गिरा एक अश्क मेरे सब्र की तौहीन कर गया। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपके साथ Harshita Mishra और आप देख रहे हैं Times Mail. उत्तर प्रदेश में ऐसा रामराज्य आया है जिसकी कल्पना न दिल्ली वालों की होगी और न यूपी वालों ने की होगी। ये ऐसा रामराज्य है जिसमें बहन बेटियों की आबरू लूट ली जाती है और हुकूमत के कारिंदे केवल टकटकी लगाए रहते हैं। ये एक ऐसा रामराज्य है जहां मां और बहनों को बिलख बिलख कर रोने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। ना बहन, ना बेटी, ना माएँ सुरक्षित हैं। यूपी में बस भाजपाई सुरक्षित हैं। बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन बटन भी प्रेस कर दें ताकि बिना देरी हमारी हर खबर आपको मिलती रहे। लौटते हैं अब आज की उस खबर की तरफ। कल तक राम के नाम खुद को राम भक्त बताने वाले कथित राम भक्तों ने अब बहन बेटियों और माओ की पल्लू पर भी हाथ डालने से नहीं डर रहे हैं। विश्व गुरु भारत की तस्वीरें बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ के नारे पर सवाल खड़ा कर रहे हैं कि आखिर बेटियों को किससे बचाने के लिए नारा दिया जा रहा है। Lakhimpur Kheri में एक महिला की साड़ी खींच ली जाती है और हुकूमत के निगरां खामोशी से सब कुछ देखते रहते हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश में ब्लॉक प्रमुख चुनाव के लिए चल रहे नामांकन के अंतिम दिन Lakhimpur Kheri में एक शर्मनाक घटना सामने आई है। जिले के पसगवां ब्लॉक में सपा प्रत्याशी रितु सिंह का नामांकन भाजपा कार्यकर्ताओं ने नहीं करने दिया। इल्जाम है कि ब्लॉक में दाखिल हो रही सपा प्रत्याशी के साथ भाजपा के कार्यकर्ताओं ने मारपीट और बदसलूकी भी की और उनकी साड़ी भी खींची। इस घटना को अंजाम देने वाले भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और धौरहरा से सांसद रेखा वर्मा के रिश्तेदार बताए जा रहे हैं। लेकिन इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी सड़क पर संघर्ष करने वाली समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव केवल अपने आलिशान कमरों में बैठकर तमाशा देख रहे हैं। ऐसी कामचोर और निकम्मी पार्टियों में कोई महिला खुद को कैसे सुरक्षित महसूस कर सकती है, जिनके मुखिया ही अपने घरों में दुबक कर बैठे हों। अखिलेश ने इस घटना पर ट्वीट करते हुए अपनी औपचारिकता पूरी कर देते हैं। अखिलेश ट्विटर पर अपनी रुदाली सुनाते हुए एक वीडियो ट्विटर जारी करते हैं जिसमें कैप्शन था, सत्ता के भूखे योगी के गुंडे। इस घटना के बाद सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। ये बदसलूकी एक महिला के साथ हुई थी, लिहाजा कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी ने अपनी हक अदायगी करते हुए ट्वीट कर दिया और लिखा कि पी एम साहब और सी एम साहब, इसके लिए भी बधाई दीजिए कि यूपी में आपके कार्यकर्ताओं ने कितनी जगह बमबाजी, गोलीबारी, पत्थरबाजी की, कितने लोगों का पर्चा लूटा, कितने पत्रकारों को पीटा, कितनी जगह महिलाओं से बदतमीजी की। कानून व्यवस्था की आंख पर पट्टी बांधकर लोकतंत्र का चीरहरण चल रहा है।
लेकिन अखिलेश यादव के लिए बिहार के पूर्व सांसद पप्पू यादव ने अपने ट्विटर पर एक संदेश भेजा जो अखिलेश यादव और उनकी पार्टी के लिए बेहद शर्मनाक है। पप्पू यादव लिखते हैं कि बाबू अखिलेश यादव जी, आपसे ना हो पाएगा सड़क पर संघर्ष। इतनी बड़ी पार्टी, इतना संसाधन हो तो bjp वालों की गुंडई और ढोंगी के दुशासन का होश ठिकाने लगा देता। एक बहन का बीच सड़क पर चीरहरण और आप आराम से बैठे हो। जेल से निकलता हूं, संघर्ष के लिए पार्टी आउटसोर्स कर दीजिएगा, फिर दिखाते हैं। अब इस पूरे मामले में कानून व्यवस्था पर कालिख पुतने के बाद छह पुलिस वाले सस्पेंड किए गए। इनमें एक सी ओ, दो इंस्पेक्टर और तीन सब इंस्पेक्टर शामिल हैं। महिला के चीरहरण मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार भी किया गया है और दूसरे आरोपी की तलाश के लिए चार टीमें लगाई गई हैं। वीडियो में bjp सांसद और राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रेखा वर्मा का प्रतिनिधि भी नजर आ रहा है। पुलिस ने वीडियो से उसकी पहचान की है। रामराज्य में चीरहरण का वीडियो वायरल होने के बाद जब चारों ओर से लानत मलामत होने लगी, तब जाकर खाकी वालों पर कार्रवाई हुई है और पसगवां थाने में मुकदमा भी दर्ज किया गया है। इस मामले में लूट, छेड़छाड़, बलवा जैसी गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है, जिसमें दो भाजपा कार्यकर्ता को नामजद किया गया है। कई अज्ञात के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने में महज आठ महीने बचे हैं। चुनाव के लिए तैयार उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में गुरुवार को ब्लॉक प्रमुख के इलेक्शन की नामांकन प्रक्रिया शुरू हुई, जिसमें पंद्रह से ज्यादा जिलों में हिंसक घटनाएं सामने आई हैं। आरोप है पुलिस ज्यादातर जगहों पर कार्रवाई कम करती दिखी, मूक दर्शक बनी अधिक नजर आई। ऐसी घटनाएं सिर्फ सीतापुर ही नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश के कई जिलों में पुलिस तमाशबीन नजर आई। लखीमपुर की घटना पर सपा का आरोप है कि आर ओ के सामने अंदर घुसे भाजपाई पर्चा छीन ले गए और फाड़ दिया। प्रत्याशी को भी पीटा गया, उसके कपड़े फाड़े गए। ये सब पुलिस के सामने हुआ। आरोप है कि पुलिस ने किसी बवाली को रोकने की कोशिश नहीं की। इससे पहले सपा प्रत्याशी की कार को रास्ते में भाजपा के लोगों ने घेर लिया। हालांकि बाद में पहुंची पुलिस प्रत्याशी को ब्लॉक की बजाय थाने ले गई। इस बीच तीन बज गए और सपा प्रत्याशी का नामांकन नहीं हो सका। Lakhimpur Kheri के अलावा यूपी के सीतापुर, अंबेडकर नगर, मऊ, जौनपुर, फतेहपुर में भाजपा और सपा कार्यकर्ताओं के बीच झड़प होती रही है। सीतापुर में तो कई राउंड firing हुई। फतेहपुर में पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। Lakhimpur Kheri में सपा प्रत्याशी की प्रस्तावक के साथ बदसलूकी हुई। अधिकांश जिलों में बवाल के बाद ही नामांकन हो पाया। उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव के दौरान पक्ष और विपक्ष के बीच कई जगहों पर नामांकन पत्र भरने को लेकर विवाद हुआ था। इस मामले को लेकर सपा के कुछ प्रत्याशियों ने कोर्ट की शरण ले ली है। उन्होंने कोर्ट से गुहार लगाई है कि नामांकन की प्रक्रिया पूरी करने और इस दौरान उनकी सुरक्षा व्यवस्था की जाए। इस याचिका पर कोर्ट ने सरकार को आदेश दिया है कि वो चुनावी प्रक्रिया पूरी करने और प्रत्याशियों को सुरक्षा देना सुनिश्चित कराए। दुनिया में लोकतंत्र के पैमाने पर एक सौ सड़सठ देशों के बीच।
तिरपनवें नंबर पर खड़े हिंदुस्तान के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में ब्लॉक प्रमुख की चुनावी प्रक्रिया में गोली चलती है, बम फूटते हैं, वर्चस्व की ऐसी जंग कहां देखने को मिलती है जहां सियासी पार्टियों के अलावा पत्रकारों को भी पीटा जाता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि bjp में कद्दावर महिलाओं की कोई कमी है, फिर भी जब एक महिला की साड़ी खींची जाती है तो इनकी खामोशी का क्या मतलब निकाला जाए। उनके भीतर की औरत सियासत के हिसाब से इन घटनाओं का मौन समर्थन कर रही हैं या नहीं, जरा सोचिएगा। शकील बदायूनी ने भी क्या खूब फरमाया है, कांटों से गुजर जाता हूं दामन को बचाकर, फूलों की सियासत से मैं बेगाना नहीं हूं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। हमारे वीडियो लिंक को फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप पर अपने रिश्तेदारों, यार दोस्तों को भी शेयर करें। और बेबाक, निष्पक्ष, स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन की घंटी वाली बटन भी जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन फौरन मिल जाए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। हर्षिता मिश्रा को दीजिए इजाजत। जय हिंद।